अब हम एक प्रोग्राम करते हैं जिसमें हमें यूज़र से एक नंबर लेना है और हमारा प्रोग्राम उस नंबर को चेक करके बताएगा कि नंबर प्राइम है या नहीं। तो सबसे पहले देखते हैं प्राइम नंबर क्या होता है। प्राइम नंबर वो नंबर है जिसके सिर्फ दो फैक्टर होते हैं, वन और वो नंबर इटसेल्फ। जैसे कि सेवनटीन एक प्राइम नंबर है क्योंकि ये सिर्फ दो नंबर से डिविजिबल है, वन से और सेवनटीन से, तो इसके सिर्फ दो फैक्टर हैं, तो इसलिए ये एक प्राइम नंबर है। लेकिन अगर हम सिक्सटीन की बात करें तो ये प्राइम नहीं है क्योंकि ये वन के अलावा टू से, फोर से, एट से, सिक्सटीन से कई नंबर से डिवाइड हो रहा है, तो ये नंबर प्राइम नहीं है। तो अब हमें इस प्रोग्राम को सॉल्व करना है कि कैसे हम पता लगाएँ कि नंबर प्राइम है या नहीं। तो सबसे पहला काम मैं ये करता हूँ, नंबर यूज़र से ले लेता हूँ। तो मैंने वेरिएबल का नाम एन रखा है जो मुझे नंबर यूज़र से लेना है। Input enter a positive integer. इसके बाद मुझे पता करना है कि जैसे नंबर एग्जाम्पल के लिए नाइन है कि ये प्राइम है या नहीं। तो इसको मैं कैसे सॉल्व करूँगा? वन से तो हर नंबर डिवाइड हो ही जाएगा, तो इसलिए मैं क्या करता हूँ, ये टू से लेकर टू से थ्री से फोर से फाइव से सिक्स से सेवन से एट से, यानी कि उस नंबर से एक कम तक हर नंबर से डिवाइड करके देखता हूँ। तो अगर ये किसी भी नंबर से डिवाइड हो जाता है, जैसे कि ये नाइन जो है अगर हम टू से डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड नहीं होगा, लेकिन अगर थ्री से डिवाइड करते और ये नंबर क्योंकि थ्री से डिवाइड हो जाता है तो मैं ये मैसेज दे दूँगा कि ये नाइन प्राइम नहीं है और फिर मुझे बाकी नंबर से चेक करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं नंबर थर्टीन लेता और मैं टू थ्री फोर फाइव इसी तरीके से अप टू ट्वेल्व तक हर नंबर से डिवाइड करके देखता और थर्टीन जैसे टू से थ्री से फोर से फाइव से और अप टू ट्वेल्व तक किसी नंबर से डिवाइड नहीं होता है, तो मुझे मैसेज दे देना चाहिए कि नंबर प्राइम है। तो इसी चीज़ को हम देखो प्रोग्राम में कैसे सॉल्व करेंगे। तो इसके लिए मैं ये लॉजिक लिखता हूँ। इस कोड को देखते हैं कि ये कैसे काम कर रहा है।
पहले हम मान लेते हैं जब ये स्टेटमेंट स्क्रीन पर आएगा एंटर अ पॉजिटिव इंटीजर और उस समय यूज़र एन के अंदर नाइन टाइप कर देता है तो एन की वैल्यू सपोज़ नाइन है। जब हम फॉर लूप में आएँगे तो for loop two comma n तक चल रहा है, यानी कि फॉर लूप पहले टू के लिए काम करेगा, फिर थ्री के लिए, फिर फोर के लिए, इसी तरीके से फाइव सिक्स सेवन और एट के लिए काम करेगा। और यहाँ पर मैंने एक कंडीशन लिखी हुई है if N mod आई यानी कि nine mod two equal to zero यानी कि पहली बार में जब टू है तो ये एन को चेक कर रहा है टू से डिवाइड करके। और क्योंकि पहली बार में कंडीशन फॉल्स है तो कुछ नहीं होगा। फिर इसके बाद लूप रिपीट होके दोबारा से आएगा, थ्री के लिए काम करेगा और nine mod three equal to zero, लेकिन इस बार कंडीशन हमारी ट्रू हो जाती है तो हम आएँगे तो इसके बाद ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, number is not prime display हो जाएगा और ब्रेक के बाद हम पूरे लूप से बाहर आ जाएँगे। क्योंकि अगर नंबर थ्री से डिवाइड हो जाता है तो फिर हमें आगे चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें मालूम है कि नंबर अब प्राइम नहीं है तो इसे अगेन बाकी नंबर से चेक करने की ज़रूरत नहीं है तो इसीलिए हम ब्रेक देकर लूप को यहीं पर टर्मिनेट कर देते हैं। तो यहीं से हम लूप से बाहर आ जाते हैं। अब सपोज़ इसी प्रोग्राम को हम दूसरी बार रन करते हैं और यूज़र के सामने जब ये मैसेज आता है एंटर पॉजिटिव इंटीजर और यूज़र इसमें थर्टीन डाल देता है तो ये हमारा जो आई है ये टू से लेके ट्वेल्व तक हर नंबर से चेक करेगा। तो पहली बार में जब आई की वैल्यू टू होगी तो क्योंकि एन के एन के अंदर इस बार थर्टीन है तो thirteen mod two equal to zero ये कंडीशन फॉल्स है। फिर अगेन थ्री के लिए, फोर के लिए, फाइव के लिए, अप टू ट्वेल्व के लिए सबके लिए कंडीशन फॉल्स रहेगी। और जब भी हमारा फॉर लूप ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि हम किसी बार भी इफ़ के अंदर नहीं पहुँचे तो ब्रेक कभी एग्जीक्यूट नहीं हुआ, तो हम आएँगे एल्स पर। और एल्स पर लिखा हुआ है नंबर इज़ प्राइम, तो हमारा स्क्रीन पे नंबर प्राइम डिस्प्ले होगा। तो इसी प्रोग्राम को पहले हम रन करके देखते हैं। तो देखिए जैसे ये स्क्रीन पे दिख रहा है एंटर अ पॉजिटिव इंटीजर और मैं नाइन डाल देता हूँ तो हमारा प्रोग्राम करेक्टली चल रहा है, नंबर इज़ नॉट प्राइम. और अगर मैं रन करता हूँ और इंटीजर वैल्यू डालता हूँ इस बार थर्टीन, तो ये प्राइम डिस्प्ले कर रहा है क्योंकि थर्टीन हमारा प्राइम है। लेकिन इस प्रोग्राम में अभी एक प्रॉब्लम है कि अगर कोई यूज़र नंबर डाल देता है enter a positive integer one, और वन के लिए हमने कंडीशन प्लान नहीं की थी और वन हमारा प्राइम नंबर नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर ये शो कर रहा है नंबर इज़ प्राइम, तो वन इस प्रोग्राम के लिए एक्सेप्शन है, तो वन के लिए आपको कुछ अलग से प्लान करना पड़ेगा। तो मैं इसको स्टार्टिंग में ही क्रॉस चेक कर लेता हूँ कि अगर यूज़र वन डाल देता है इनके अंदर, if n is equal to one, तो मैं मैसेज यहाँ पर डिस्प्ले कर देता हूँ print number is not prime. और वन के अलावा बाकी लॉजिक के लिए हमारा कोड सही काम कर रहा था, तो इस पार्ट को मैं एल्स में डाल देता हूँ। तो अगर नंबर वन है तो वो पहले डिस्प्ले कर देगा नंबर इज़ नॉट प्राइम, और वन के अलावा कुछ और होता है तब जैसा भी हमने कोड डिस्कस किया था उसके अकॉर्डिंगली ये काम करेगा। तो अब देखिए जब मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ इस बार और मैं लिख रहा हूँ enter a positive integer one, तो ये करेक्ट मैसेज दे रहा है नंबर इज़ नॉट प्राइम. और इसके अलावा कोई और नंबर ट्राई करता हूँ, जैसे सेवनटीन, ये प्राइम है तो नंबर इज़ प्राइम, ये भी करेक्ट चल रहा है। तो ये हमारा लॉजिक था प्राइम नंबर को चेक करने का।